सो हेलो एवरीवन, आज हम लोग सॉल्व करेंगे chapter T ratios of some particulars angles की exercise 11। और इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन 25 तक के हम लोगों ने सारे पढ़ लिए हैं पिछली वीडियो में। तो आज इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 26 है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 26 है ना, ये वैसा ही क्वेश्चन है जैसा क्वेश्चन नंबर 23, 24, 25 था, ठीक है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, बट यहाँ पर कुछ और भी चीज़ यहाँ पर फाइंड करने के लिए बोल दिया गया। तो देखो क्या यहाँ पर क्वेश्चन 26 कह रहा है if cosec A plus B equals to 1 and cosec A minus B equals to 2, ठीक है। फिर यहाँ पर ये दिया हुआ है A plus B less than greater than, ये सब है, और कहा गया है then find the value of sine A cos B plus cos A sine B. दूसरा कहा गया है tan A minus tan B one plus tan A tan B. यहाँ पर इसकी और इसकी हमें वैल्यू फाइंड करने के लिए कहा गया, मगर इसकी और इसकी वैल्यू हम लोग कैसे फाइंड करेंगे ये समझने वाली बात है। हम लोग इसकी वैल्यू फाइंड तो बहुत इजीली कर लेंगे, बट अगर हमें ए और बी की वैल्यू पता हो, मगर हमें यहाँ पर पता नहीं है कि ए और बी की वैल्यू क्या है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले cosec A plus B equals to 1 और cosec A minus B equals to 2 की हेल्प से हम लोग निकालेंगे ए और बी की वैल्यू। अब इसे कैसे करेंगे, कैसे सॉल्व करना है, इसको हम लोग देखते हैं। बहुत ईजी, बिल्कुल हलवा क्वेश्चन है ये, बहुत ईजी है, ठीक है, इससे ज़्यादा आसान और कुछ भी नहीं होगा। बस आपको करना क्या है, टेबल को थोड़ा सा पढ़ना है ध्यान से, क्लियर। तो देखो यहाँ पर cosec A plus B equals to 1 question में हमें गिवन है, तो इसको हम पहले लिख लेते हैं, ठीक है। हम लोग क्या करने जा रहे हैं, अभी हम लोग इनमें से किसी को भी नहीं सॉल्व करने जा रहे हैं, हम लोग ए और बी की वैल्यू को फाइंड करने जा रहे हैं, समझ गए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कॉसेक, तो यहाँ पर कॉसेक है ए प्लस बी। अब cosec A plus B equals to 1 दिया है, तो ये सोचो कि कॉसेक में 1 कब आता है, किस एंगल पे आता है, 45, 0, 30, 60, 90 कब आता है कॉसेक में 1? 1 आता है कॉसेक 90 थीटा में, सॉरी 90 डिग्री में आता है। तो 1 की जगह पे हम लोग लिख सकते हैं कॉसेक 90 डिग्री, क्लियर इतनी बात। अब यहां पर दिया हुआ है कॉसेक ए प्लस बी, अब यहां पर कॉसेक से कॉसेक कैंसिल हो जाएगा। अब यहां पर a plus B equals to हमें मिल जाएगा 90, यहाँ हो गया ए प्लस ये हो गया बी इक्वल्स टू हो जाएगा 90 डिग्री, क्लियर। और इसे बोल देंगे ये हमारी पहली इक्वेशन, क्लियर, ठीक। अब यहाँ पर कुछ और दिया हुआ है, क्या दिया है, cosec A minus B equals to 2 दे दिया गया। अब इसको देख लो, यहाँ पर हमने लिखा cosec A minus B, A sorry minus B equals to है हमारे पास टू। अब बताओ टू कब आता है? टू आता है थर्टी डिग्री में, तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कॉसेक थर्टी डिग्री, क्लियर। और यहाँ पर हो जाएगा कॉसेक ए माइनस बी। अब यहाँ पर कॉसेक से कॉसेक कैंसिल हो गया, यहाँ पर आ गया A minus B equals to आ जाएगा हमारे पास थर्टी डिग्री, क्लियर हो गया। अब देखो A minus B thirty degree आ गया और ए प्लस बी आ गया हमारे पास नाइन्टी डिग्री, गॉट इट। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को इक्वेशन को, इसको दूसरी इक्वेशन कर देते हैं, इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट इक्वेशन और यहाँ पर कर दिया प्लस सेकेंड इक्वेशन, ठीक है, on adding first equation plus second equation. यहाँ पर लिखा हमने ए प्लस बी जो कि हमारे पास पहली इक्वेशन है, इसको ऐड करेंगे दूसरी इक्वेशन जो कि है A minus B equals to हो जाएगा नाइन्टी और यहाँ पर हो जाएगा प्लस थर्टी। इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक है। अब यहाँ पर b से b कैंसिल, a से a कैंसिल, तो ये हो जाएगा टू ए, ये कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी, ठीक है। देखो टू यहाँ पर मल्टीप्लाई में इक्वल के इस साइड चला जाएगा तो वन ट्वेंटी बाई टू हो जाएगा, टू डिवाइड कर देगा वन ट्वेंटी को तो आ जाएगा सिक्सटी हमारे पास, ठीक है। तो ए की वैल्यू हमको मिल गई है सिक्सटी। तो भैया यहाँ पर क्या करना है पता है, यहाँ पर जो ए की वैल्यू आई है उस ए की वैल्यू को किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो, पहले में कर दो या दूसरे में कर दो, आपकी मर्जी। तो हम यहाँ पर पुट करने जा रहे हैं, put A equals to sixty in equation first, ठीक है, पहली वाली में कर दिया हमने। तो यहाँ पर ए की जगह पे हमने लिखा सिक्सटी प्लस हमने कर दिया बी और यहाँ पर कर दिया इक्वल्स टू नाइन्टी। अब ये सिक्सटी जो है ना ये हमारा प्लस का है, इक्वल के इस साइड भेज दो माइनस का हो जाएगा तुरंत, ये अपना रंग रूप सब बदल देगा। तो ये प्लस से हो गया माइनस और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास थर्टी। तो बी की जो वैल्यू हमें मिली है वो मिल गई है थर्टी डिग्री। अब देखो ए की वैल्यू भी पता चल गई जो कि ये है, बी की भी पता चल गई। तो अब हम लोग इन दोनों की वैल्यू फाइंड कर लेंगे बहुत ही आसानी से। देखो कैसे, यहाँ पर हमारे पास जो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन क्या है, साइन ए कॉस बी, ठीक है। इसको हम लिखते हैं पहले, फिर समझते हैं। ये पहला दिया हुआ है, ये दिया है साइन ए और यहाँ दिया है कॉस बी दे दिया गया, और बीच में प्लस कहा गया है कॉस ए और यहाँ कहा गया भैया साइन बी, ये कहा है, ठीक है। अब देखो साइन ए कॉस बी दिया है, तो साइन ए है ना जो ए, ए की वैल्यू अभी हमने निकाली हुई है, क्या निकाली है, सिक्सटी डिग्री, और बी की वैल्यू देखो सिक्सटी डिग्री, बी की वैल्यू है थर्टी डिग्री। अब जहां ए दिखे वहां पर सिक्सटी, जहां बी दिखे वहां पर थर्टी करना है, बस इतना ही करना है अभी तो। तो चलो देखो इसे कैसे करना है। तो यहाँ पर हमने लिखा साइन यहाँ पर कर दिया ए, ए का मतलब क्या है भैया 60 डिग्री, और यहाँ पर कॉस बी है तो कॉस बी का मतलब क्या हो जाएगा 30 डिग्री, ठीक है, प्लस यहाँ पर फिर से लिखा हमने कॉस ए की जगह पे कर दिया 60 और बी की जगह पे हमने कर दिया साइन, साइन बी की जगह पे 30 कर दिया। गॉट इट। अब ये बताओ साइन 60 की वैल्यू क्या होती है? साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ लिख दिया हमने रूट थ्री बाई टू। अब कॉस देखो ये बीच में क्या है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई लगा दिया। कॉस 30 की डिग्री होती है, सॉरी कॉस 30 डिग्री होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये कर दिया रूट थ्री बाई टू कर दिया। अब यहाँ पर कॉस 60 है, कॉस 60 कब है भैया? कॉस 60 होता है वन बाई टू, और यहाँ पर जो साइन 30 है ये भी होता है वन बाई टू। अब root three into root three कर दोगे तो क्या मिलेगा, थ्री मिल जाएगा, और यहाँ पर टू टू ज़ा क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, बीच में प्लस वन है, और यहाँ पर टू टू ज़ा क्या हो गया फोर हो गया। इसका एलसीएम ले लोगे फोर, तो यहाँ पर आ जाएगा three plus one equals to हो जाएगा four, four by four equals to one आ गया, ठीक है। तो इसमें जो हमने वैल्यू निकाली वो आ गया हमारे पास फर्स्ट वाले की वन। अब इसी तरह यहाँ पर जो दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है ये वाला, इसकी भी हम लोग ऐसे ही वैल्यू निकाल लेंगे। तो इस क्वेश्चन को हम लोग लिखते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है टेन ए, ठीक है, और यहाँ पर माइनस है ten B, ten B divide में आ जाएगा हमारे पास one plus ten A, ten A, और यहाँ पर हो जाएगा टेन, यहाँ पर हो गया हमारे पास बी, ठीक है। अब देखो टेन है ना, तो हमने यहाँ पर टेन लिख दिया। अब ए की वैल्यू हमने जो फाइंड की थी वो लिखनी है, जो की थी सिक्सटी माइनस टेन बी। अब देखो टेन बी की जो वैल्यू थी ना वो थी हमारे पास कितनी, ओके बी की वैल्यू थी हमारे पास थर्टी, कर दिया डिवाइड में one plus ten, ten A sixty और यहाँ पर हो जाएगा टेन बी जो कि है हमारे पास थर्टी। अब एक चीज़ यहाँ पर समझो, यहाँ पर tan sixty minus tan thirty करके टेन थर्टी मत ले आना, नहीं तो गलत हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल गलत हो जाएगा, कैसे काट दिया जाएगा, नंबर नहीं मिलेगा। यहाँ पर करना क्या है, टेन सिक्सटी की पहले वैल्यू लिखो, टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, टेन सिक्स और टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है वो लिखो। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है root three minus tan thirty की क्या वैल्यू होती है, ये होती है वन बाई रूट थ्री, तो यहाँ पर लिख दिया one by root three, clear. अब यहाँ पर आओ, जो वन लिखा है प्लस है, टेन सिक्सटी है मतलब रूट थ्री है, multiply one by thirty, tan thirty, tan thirty का मतलब होता है one by root three, one by root three हो गया, रूट थ्री हो गया, ठीक है। रूट थ्री से रूट थ्री हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। देखो यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग एलसीएम ले लेंगे तो रूट थ्री हो जाएगा, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ओके थ्री, यहाँ पर हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। और यहाँ पर डिवाइड में क्या आ जाएगा हमारे पास, आ जाएगा टू आ जाएगा, क्या आ जाएगा हमारे पास, टू हो जाएगा। ओके, अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर थ्री माइनस वन कर दोगे टू हो जाएगा, और यहाँ पर आ जाएगा टू रूट थ्री हो जाएगा, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ पर हमें क्या मिलने वाला है, यहाँ पर हमें मिलेगा वन बाई रूट थ्री, और वन बाई रूट थ्री हमारी क्या हो गई, इसकी वैल्यू हो जाएगी, और यही हो जाएगा हमारे पास क्वेश्चन 26 का हमारा आंसर। ठीक है, देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी दिख रहा होगा मगर है बहुत ईजी, बस आपको टेबल आनी चाहिए। तो क्वेश्चन 26 हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की। तो क्वेश्चन नंबर 27 भी उससे भी ज़्यादा ईजी है। यहाँ पर कह रहा है कि if three x equals to cos theta and three by x equals to cot theta, find the value of three x square minus one by x square. अब हमें भैया इसकी वैल्यू बतानी है, और कैसे बतानी है, इससे बतानी है। तो हम लोग कैसे बता पाएंगे, जब हमें x की वैल्यू पता होगी तभी तो हम लोग फाइंड कर पाएंगे, जब पता ही नहीं होगी तो हम लोग कैसे इसको फाइंड करेंगे, ये भी बात है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले x की वैल्यू को फाइंड करेंगे, फिर बाद में हम लोग क्या करते हैं, इसमें उस वैल्यू को पुट कर देंगे तो हमें यहाँ की भी वैल्यू मिल जाएगी। अब इसे कैसे करते हैं इसको हम लोग देख लेते हैं। अब देखो इसका क्वेश्चन का सोल्यूशन, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन 27 है, यहाँ पर है three x minus cosec theta है और यहाँ पर three by x equals to cot theta, और हमें इसकी वैल्यू फाइंड करके बतानी है। तो भाई बहुत सिंपल सा है, सिंपल सा तभी है जब आपको ये फॉर्मूला पता होगा। कौन सा फॉर्मूला, उसको देखो। सबसे पहले आपने यहाँ पर अगर फॉर्मूला पढ़ा है, कौन सा यहाँ पर लिखते हैं, पहले cosec square theta minus cot square theta equals to one. अगर ये वाला फॉर्मूला पढ़ा है आपने, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला, तो ये कर लोगे, नहीं पढ़ा तो इसको रट लो, ठीक है। क्या करना है, नहीं पढ़ा तो रट लो, पढ़ लिया तो अच्छी बात है। तो हमें पता है कॉसेक, ये जो बता रहे हैं ये हमारा एक फॉर्मूला है, cosec square theta minus cot square theta equals to one होता है। क्लियर। अब देखो कॉसेक थीटा की वैल्यू दे दी गई थ्री एक्स, तो हमने यहाँ पर थ्री एक्स लिखा, स्क्वायर है ना तो यहाँ पर स्क्वायर लिख दिया, minus cot square theta, cot की वैल्यू हमें पता है थ्री बाई एक्स है, थ्री बाई एक्स है, स्क्वायर लगा, स्क्वायर लगा दिया, इक्वल्स टू यहाँ पर हो गया हमारे पास वन। क्लियर। अब देखो यहाँ है ना, इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास वन। क्लियर। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें से हम लोग नाइन को कॉमन ले सकते हैं ना, बिल्कुल ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर नाइन कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर हमें मिल गया एक्स स्क्वायर माइनस और यहाँ हमें मिल जाएगा कितना, one by x square equals to यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास वन हो जाएगा। क्लियर इतना। अब क्या करना है, जो ये नाइन है यहाँ पर क्या है हमारे पास मल्टीप्लाई, इधर भेज दो तो डिवाइड में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x square minus one by x square equals to one by nine. Got it. इतनी बात, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो हमें फाइंड क्या करना था, हमें फाइंड करना था three x square minus one by x square, ये फाइंड करना था, यही फाइंड करना था ना। तो देखो यहाँ पर हमने लिखा थ्री, हमें क्या फाइंड करना था, थ्री, यहाँ पर हमने लिख दिया x square minus one by x square, ये फाइंड करना था। अब देखो x square minus one by x square की वैल्यू हमने अभी निकाली है जो कि है one by three, clear, according to question, ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें फाइंड करनी है इसकी वैल्यू। तो हमने क्या किया कि x square minus one by x square की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी, यहाँ पर थ्री लिखा है, थ्री लिखा, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन बाई नाइन, तो यहाँ पर कर दिया वन बाई नाइन, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो यहाँ पर आ जाएगा वन बाई थ्री, क्लियर। अब ये वन बाई थ्री है ना, ये क्या आ गई हमारे पास, इसकी वैल्यू आ गई, ठीक है, और यही हो जाएगा हमारे पास इस क्वेश्चन का हमारा आंसर। तो बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 27 का हमारा आंसर। अब हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 28। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 28 है ना, ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है और ये कह रहा है in the adjoint figure triangle A B C is a right angle triangle in which angle B equals to 90 degree, angle A equals to 30 degree and A C equals to 20 centimetre, find B C and A B. अब देखो हमें ये जो ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है, ये देखो फिगर दिख रहा है, ये जो ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में हमें बी सी ये वाली साइड और ए बी ये वाली साइड फाइंड करनी है। हमें ये एंगल दे दिया गया है जो कि है 30 डिग्री का, और कहा गया है ये वाला एंगल है ना, ये एंगल है हमारा कौन सा, ये है 90 डिग्री, और ये वाली साइड दे दी गई हमें 20 डिग्री की, ठीक है, 20 सेंटीमीटर की, डिग्री नहीं सेंटीमीटर की, क्लियर है। अब कहा गया ये दोनों साइड निकालो, तो ये दोनों साइड निकालने के लिए हमें T-Ratios के फॉर्मूले आने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि टी रेशियो के फॉर्मूले से ही हम लोग ये दोनों साइड निकाल लेंगे। अब कैसे निकालेंगे उसको हम लोग समझते हैं अपने सोल्यूशन पे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो हमारे पास सोल्यूशन है क्वेश्चन में, इस पे आते हैं अपने फिगर पे, देखो ध्यान से पहले, ओके, ये देखो यहाँ पर जो हमारे पास ये फिगर है ये 90 डिग्री का है, और यहाँ पर ये वाला जो एंगल है ये हमारे पास 30 डिग्री है। अब हमें पता है जो भी एंगल हम लेते हैं उसके जो सामने वाली साइड होती है, इसके सामने कौन सी साइड है, ये साइड है, ये साइड हमारी परपेंडिकुलर हो जाती है, और इसके जो बगल वाली साइड है जो कि ये, वो हमारी बेस हो जाती है, और 90 के सामने वाली हमेशा हाइपोटेनस होती है हमारी, जो कि एच होगी, एच पी बी, ये तीन हो गई हमारी साइड। अब हमें ये बेस वाली साइड और परपेंडिकुलर वाली साइड को फाइंड करना है, तो इसको फाइंड करने के लिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे T-Ratios के फॉर्मूले। अब T-Ratios के फॉर्मूला तो हमारे पास कॉस भी होता है, सेक भी होता है, साइन भी होता है, टेन भी होता है, कौन सा यूज़ करेंगे? देखो हम एक ऐसा फॉर्मूला लेंगे जिसमें कि हमारे पास एक साइड ये वाली आती हो, दूसरी साइड इन दोनों में से कोई भी एक आती हो, उससे क्या होगा हमारा दूसरी साइड अपने आप निकल आएगी। देखो अभी हम समझाते हैं आराम से। जैसे कि हमने यहाँ पर लिया, हमारे पास है ओके, यहाँ पर हमने एक ये देखो, ये हमने बताया था आपको T ratios of 30 degree वाला, ठीक है, उसको छोड़ दो। अभी बस इतना देखो, यहाँ पर है क्या साइन, ठीक है, ये 30 है, 60, 90, इस पर मत ध्यान दो। इसको देखो साइन है, कॉस है, टेन है, कॉसेक है, सेक है, और यहाँ पर लास्ट में हमारे पास कॉट है। अब हम इनमें से कौन सा फॉर्मूला लगाएं ये समझो। यहाँ पर मानते हैं कि हमें अभी चाहिए ये परपेंडिकुलर साइड, हम पहले निकालने जा रहे हैं परपेंडिकुलर। आप बेस वाला निकालना चाहो तो बेस भी निकालो, बहुत ईजी है, बस तरीका समझना। ये जो परपेंडिकुलर साइड है तो हम लोग ऐसा देखेंगे कि हमारे पास कोई एक ऐसा फॉर्मूला देखेंगे जिसमें हाइपोटेनस भी हो परपेंडिकुलर भी हो, ठीक है। ये देखो, तो यहाँ पर देखो साइन देखा हमने पहला, यहाँ पर देखो परपेंडिकुलर भी दिख रहा है, हाइपोटेनस भी दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ पर एक और देख लेते हैं, यहाँ पर हमारे पास क्या है कॉस है, ये भी हाइपोटेनस भी है परपेंडिकुलर भी है, ठीक है। और तो कोई है नहीं, ये पे हाइपोटेनस है, बेस है, बेस है, परपेंडिकुलर है। हमें क्या चाहिए था, हमें चाहिए परपेंडिकुलर वाला और हाइपोटेनस वाला, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि हम साइन के भी फॉर्मूले से इसको निकाल सकते हैं और कॉसेक के भी फॉर्मूले से इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ पर लेंगे साइन वाला। तो हमें पता है कि भैया जो साइन, साइन थीटा होता है, फॉर्मूला है ये, वो होता है P upon H, perpendicular upon H होता है। क्या होता है, परपेंडिकुलर एच, ठीक है। अब यहाँ पर थीटा है, मगर हम लोग बात किस एंगल की कर रहे हैं यहाँ पर 30 डिग्री वाले की, तो थीटा की जगह पे हम लोग लेंगे 30 डिग्री, क्लियर। तो यहाँ पर आगे हमने लिखा sine, sine 30 degree equals to P upon H, ठीक है, क्लियर इतनी बात। अब देखो यहाँ पर साइन 30, अब साइन 30 जो डिग्री होती है इसका फॉर्मूला क्या होता है, अगर आपने टेबल पढ़ी है तो आपको आता होगा। साइन 30 का फॉर्मूला होता है वन बाई टू, ठीक है। देखो यहाँ पर ये टेबल देखो, अब इस टेबल में देखो ये है साइन थर्टी, सॉरी साइन थीटा है, हम 30 डिग्री की बात करें तो साइन 30 डिग्री हमारे पास आएगा वन बाई टू, ठीक है। तो साइन 30 की जगह पे हम लिख सकते हैं one by two equals to, अब देखो यहाँ पर परपेंडिकुलर है तो परपेंडिकुलर रहने दिया, और यहाँ पर हाइपोटेनस 20 है तो यहाँ पर हमने 20 कर दिया, क्लियर। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, 20 यहाँ डिवाइड में इधर चला जाएगा तो 1 के साथ मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा 20 और डिवाइड में आ गया 2 इक्वल्स टू हो गया परपेंडिकुलर, ठीक है। ये कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा 10 और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास पी, और 10 हमारा किस में आएगा, सेंटीमीटर में आएगा, क्योंकि 20 हमारा सेंटीमीटर में था। तो हमें ये वाली साइड मिल गई है जो कि है 10 सेंटीमीटर। अब हमें तीसरी साइड चाहिए, देखो एक साइड ये पता है, दूसरी साइड ये पता है, तीसरी साइड हमें ये चाहिए। देखो अब ये तीसरी साइड को निकालने के लिए हमारे बहुत पास दो तीन तरीके हैं। पहला तरीका हो गया कि भैया देखो राइट एंगल ट्रायंगल है हमारे पास, इसमें हम लोग यूज़ कर देंगे पाइथागोरस थ्योरम, तो उससे भी निकल आएगा। अगर पाइथागोरस थ्योरम नहीं यूज़ करना है तो इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला हम लोग यूज़ कर देंगे। अब कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, कोई भी फॉर्मूला जिसमें हमारे पास एच और बी आता हो, हाइपोटेनस और बेस होता हो। देखो यहाँ पर हमारे पास कोई ऐसा फॉर्मूला दिख रहा है जिसमें हाइपोटेनस और बेस दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, ये हाइपोटेनस है, ये बेस है, ठीक है, एक ये हो गया। और यहाँ पर देखो कॉस वाला, ये हाइपोटेनस है, ये बेस है, एक ये फॉर्मूला हो गया, ठीक है, और तो कोई फॉर्मूला नहीं। इन दोनों में से किसी भी एक फॉर्मूले को यूज़ करोगे तो आपको तीसरी साइड भी मिल जाएगी, और पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो भी ती-, आपको तीसरी साइड मिल जाएगी। तो हम क्या करेंगे, पहले हम इनमें से कोई भी एक फॉर्मूले को यूज़ करके दिखाएंगे, ठीक है, फिर पाइथागोरस से भी आंसर ला के दिखाएंगे, क्लियर। तो यहाँ पर ना हम लेते हैं कॉस वाला फॉर्मूला, कौन सा ले रहे हैं, कॉस। तो कॉस जो, अ, थीटा होता है, ठीक है, कॉस थीटा का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारे पास बी अपॉन बेस अपॉन होता है हाइपोटेनस, क्लियर। अब कॉस यहाँ पर किसकी बात करेंगे हम लोग, 30 डिग्री की, तो यहाँ पर आ जाएगा 30 डिग्री। अब यहाँ पर कॉस जो 30 डिग्री होता है इसका फॉर्मूला होता है बी अपॉन एच, और कॉस जो 30 डिग्री टेबल में हमारे पास इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है हमारे पास रूट थ्री बाई टू होती है, रूट थ्री बाई टू होती है, इक्वल्स टू बेस, बेस हमें पता नहीं है, हाइपोटेनस हमें पता है कितना है, 20 है, क्लियर। ये डिवाइड में इधर चला जाएगा तो मल्टीप्लाई में, तो यहाँ 20 root three by two equals to हो गया यहाँ पर हमारे पास बेस, क्लियर। 2 से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा 10, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 10 रूट थ्री इक्वल्स टू बी हो गया, ठीक है। देखो बी हमारे पास कौन सी साइड थी, बी हमारे पास साइड थी ए बी, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि जो हमारा सी बी है, सी बी वो बराबर है 10 सेंटीमीटर के, और हम बोल सकते हैं जो हमारा ए बी साइड है वो बराबर है 10 रूट थ्री के। बस ये देखो हमारा आंसर आ गया। मगर हमने क्या बताया कि अभी इसको हम लोग एक तरीके से और निकाल सकते हैं, वो है पाइथागोरस थ्योरम। आपको कोई भी एक लगाना चाहो ऐसे निकाल लो, या फिर एक साइड निकालने के बाद आप क्या करो, डायरेक्ट आप पाइथागोरस थ्योरम लगा दो। तो पाइथागोरस थ्योरम देख लेते हैं। पाइथागोरस थ्योरम क्या होगी हमारी, ए सी स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास बी सी स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास plus A B square. Pythagoras theorem तभी लगेगी जब हमारे पास दो साइड की हमारे पास वैल्यू पता होंगी। जैसे कि जैसे हमने पहले ये वाली साइड निकाली थी 20 जो कि गिवन थी, और फिर हमने ये वाली साइड निकाली थी। हम मान लेते हैं हमारे पास ये साइड है, ये साइड है, और ये हमें पता नहीं अभी, ठीक है। इस साइड को फाइंड करने के लिए हम लोग यूज़ करने जा रहे हैं पाइथागोरस, या फिर आपने ये वाली साइड निकाल ली है तो ये वाली साइड के लिए यूज़ कर लो पाइथागोरस, आपकी मर्जी, ठीक है। तो यहाँ पर ए सी जो है वो है 20, यहाँ पर लिख दिया हमने 20 स्क्वायर इक्वल्स टू जो बी सी है वो हमारे पास 10 है, ये हो जाएगा 10 का स्क्वायर, और प्लस जो हमारे पास ए बी है वो हमें पता नहीं, तो ए बी को हमने ए बी ही ऐसे लिख दिया, क्लियर। अब 20 का स्क्वायर क्या होगा, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, यहाँ पर 400। 10 का क्या हो जाएगा भैया स्क्वायर, 10 का हमारे पास हो जाएगा 100, और यहाँ पर 100 प्लस का इधर आ जाएगा तो माइनस का 100 हो जाएगा, ठीक है। इक्वल्स टू यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ए बी स्क्वायर, क्या हो जाएगा ए बी स्क्वायर। अब इसको माइनस करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास थर्टी, सॉरी ओके 300 आ जाएगा, और यहाँ लिखेंगे ए बी स्क्वायर। अब देखो 300 है ना, तो 300 को ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, ओके इसको हम लोग लिख कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं 100 इंटू यहाँ पर हम कर सकते हैं थ्री, क्लियर। और यहाँ पर है हमारे पास ए बी स्क्वायर, क्लियर है। स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अंडर रूट हो जाएगा, अंडर रूट हो जाएगा इंटू थ्री इक्वल्स टू यहाँ पर हो गया हमारे पास ए बी। अब देखो ये टेन है, टेन किसका स्क्वायर, सॉरी ये हंड्रेड है, हंड्रेड किसका स्क्वायर होता है, टेन का, तो टेन हमारा क्या अंडर रूट से बाहर आ जाएगा, यहाँ बचेगा थ्री और ये हो जाएगा हमारे पास ए बी। तो देखो ए बी हमें फिर से मिल गया टेन रूट थ्री, और हमने इस फॉर्मूले से भी निकाला था तब भी टेन रूट थ्री हमको मिला था। तो देखो कितना ईजी है, है ना ईजी, बहुत सिंपल है, आप कोई भी तरीके से इसको निकाल सकते हो। तो ये तो हो गया क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी एट। अब हम लोग करेंगे इसके आगे वाले क्वेश्चन जो कि है ट्वेंटी नाइन थर्टी, ठीक है। और ये जो आगे के क्वेश्चन है ये भी हमारे बिल्कुल ट्वेंटी एट की तरह ही है। देखो अब यहाँ पर बात करते हैं ट्वेंटी नाइन वाले की, तो यहाँ पर कह रहा है कि in the adjoint figure triangle A B C is a right angle at B and angle A equals to thirty degree, clear है। अब कह रहा है if B C equals to six centimetre find A B और ए सी। अब क्वेश्चन है ना, हमें ये वाली साइड दे दी गई है, ये वाली साइड दे दिया है, कहा है भैया ये वाली और ये वाली साइड निकालो। तो भाई करने का जो प्रोसेस है ना बिल्कुल ट्वेंटी एट की तरह है, बिल्कुल ट्वेंटी एट। चलो इसको भी हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। तो हमें करना क्या है, सबसे पहले इस क्वेश्चन को हम लोग लिख लेते हैं। चलो इसी के पीछे करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। यहाँ पर जो जो हमें गिवन है ना, पहले क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में हम वो लिख लेते हैं। तो हमें गिवन है एंगल ए, एंगल ए है हमारे पास थर्टी डिग्री, क्लियर। और यहाँ पर दे दिया गया एंगल बी जो कि हमें गिवन है नाइन्टी डिग्री, और यहाँ पर हमें एक साइड दे दी गई जिसका नाम है सी बी, वो है हमारे पास सिक्स सेंटीमीटर। अब हमें फाइंड क्या करना है, हमको फाइंड करना है, हमें दो साइड फाइंड करनी है, एक तो है हमारे पास ए बी, ठीक है, और दूसरी साइड हमारे पास है ए सी। ये दोनों साइड हमें फाइंड करनी है। चलो इसका हम लोग फिगर बनाते हैं। तो ये हमारा जो फिगर होगा कुछ इस तरह से बनेगा, राइट एंगल ट्रायंगल। अब इसकी नेमिंग करेंगे तो ये ए है, ये बी है और ये हमारे पास सी है। इसको बोला ये 90 डिग्री है, ठीक है। और क्वेश्चन ने कहा जो एंगल ए है वो है 30 डिग्री, और यहाँ पर हमें ये साइड दे दी गई ये 6 सेंटीमीटर। हमें ये साइड और ये साइड निकालनी। तो सबसे पहले ये देखो ये कौन सी एंगल है, ये 30 है। 30 के सामने वाली जो साइड होती है वो परपेंडिकुलर, बगल वाली साइड हो गई बेस, और जो ये 90 डिग्री है, 90 के सामने वाला जो साइड होती है वो होती है हाइपोटेनस, ठीक है, हाइपोटेनस परपेंडिकुलर बेस। क्लियर इतनी बात। अब हमें करना क्या है, अब देखो बहुत सिंपल है। अब हमें क्या करना है, इनमें से कोई भी एक साइड को पकड़ लो, या फिर ये पकड़ लो या फिर ये पकड़ लो। हम हाइपोटेनस और परपेंडिकुलर को पकड़ते हैं, ठीक है। हमें हाइपोटेनस फाइंड करना है, तो हाइपोटेनस फाइंड करने के लिए हम एक ऐसा फॉर्मूला देखेंगे जिसमें हमारे पास परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस दोनों आता हो, ठीक है। तो चलो देखो पहला तो यही हो गया हमारा साइन वाला परपेंडिकुलर हाइपोटेनस, और दूसरा हमारे पास क्या हो गया, यहाँ पर हो गया कॉसेक वाला, कॉसेक 30 हाइट हो गया, मतलब हाइपोटेनस हो गया, परपेंडिकुलर है। इन दोनों में से किसी भी एक फॉर्मूले से हम लोग इसका आंसर निकाल सकते हैं। हम पहले साइन वाले से करते हैं, तो यहाँ पर हमने कर दिया साइन, ठीक है। देखो यहाँ पर पहले लिखा हमने साइन थीटा, साइन थीटा का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ठीक है। अब थीटा तो हम लोग लेंगे नहीं क्योंकि हमें यहाँ पर एंगल पता है कौन सा, 30, तो यहाँ पर लिखेंगे sine 30 degree equals to क्या होगा यहाँ पर पी अपॉन एच, क्लियर। अब साइन 30 डिग्री का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है one by two equals to perpendicular हमें पता है 6 है और एच हमें पता नहीं, तो एच हमारे पास ए सी है, ए सी ही लिख देते हैं, ये ए सी साइड है ना, ए सी, ए सी लिख दिया, क्लियर। अब क्या करते हैं कि ये देखो ए सी डिवाइड में इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर आ जाएगा ए सी, 2 हमारा डिवाइड में इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर होगा six into two equals to आ जाएगा 12। तो यहाँ पर जो ए सी साइड मिल गई वो हमको मिल गई है 12। अब दो साइड हमारे पास हैं, ये देखो 12 है, ठीक है। अब हमें ये तीसरी साइड निकालनी है, तो तीसरी साइड निकालने के लिए या फिर यूज़ कर दो पाइथागोरस थ्योरम या फिर कोई भी एक फॉर्मूला यहाँ पर लगा दो, ठीक है। हम फॉर्मूले को यूज़ करके इसका साइड निकालते हैं। तो यहाँ पर हमें फॉर्मूला ऐसा चाहिए जिसमें हाइपोटेनस और बेस आता हो। हाइपोटेनस और बेस हमारा सेक में भी आता है, ठीक है, और किस में आता है देख लेते हैं। देखो ये हमारे पास है हाइपोटेनस बेस, ये हो गया सेक, ठीक है। हाइपोटेनस और बेस हमारे पास किसी में है नहीं, यही दिख रहा है ना, ठीक है। तो हम लोग ये सेक 30 डिग्री के फॉर्मूले से ही निकालेंगे इसे। तो यहाँ पर हमने लिखा सेक, ठीक है, 30 इक्वल्स टू हो जाएगा हाइपोटेनस अपॉन बेस, ठीक है। अब बताओ सेक 30 डिग्री है ना जो, अब सेक 30 डिग्री हमारा क्या होता है, मतलब इसकी वैल्यू क्या होती है सेक 30 डिग्री की, ये होती है टू रूट थ्री होती है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं 2 और यहाँ पर होगा under root three equals to H upon B. H की जगह पे हम 12 लिखेंगे और बी की जगह पे हम लोग लिखेंगे ए बी, बी की जगह पे लिखेंगे ए बी, ये वाली जो हमारी साइड है, क्लियर है। तो यहाँ पर हमने कर दिया ए, ये हो गया बी। अब यहाँ पर ना ए बी हमारा किस में है, डिवाइड में है ना, इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो 2 और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ए बी, क्लियर। यहाँ पर हमारे पास 12 है। अब यहाँ पर देखो रूट थ्री डिवाइड में इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो रूट थ्री यहाँ पर आ जाएगा। अब 2 इसके साथ मल्टीप्लाई में इधर भेज देंगे तो डिवाइड में, तो यहाँ पर हो जाएगा A B equals to twelve, ये हो गया रूट थ्री बाई टू और ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर आएगा सिक्स टू द ट्वेल्व होता है, तो यहाँ पर आएगा सिक्स रूट थ्री। तो ए बी हमें मिल गया सिक्स रूट थ्री और ए सी मिल गया 12, ठीक है, ये हो गया सिक्स रूट थ्री और यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का हमारा आंसर। ठीक है, देखो बहुत सिंपल है, फॉर्मूले से भी निकाल लोगे या फिर पाइथागोरस थ्योरम से निकालोगे, आपका आंसर बिल्कुल सही आएगा। क्लियर, दोनों तरीके हमने आपको बता दिए। फॉर्मूले कौन से भी रखने हैं ये आपकी मर्जी, कोई भी रख दो, बस उसमें वो होना चाहिए जो आपको फाइंड करना है और दूसरा वो होना चाहिए जो कि गिवन है। ठीक है, साइड की बात कर रहे हैं तो 29 हो गया। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 30 को। यहाँ पर जो क्वेश्चन 30 है इसमें कह रहा है in the adjoint figure triangle A B C. अब ये भी क्वेश्चन वैसा ही है। ठीक है, A B C is a right angled at B. अब देखो ए बी सी हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है ये, ठीक है, कहाँ पर बन रहा है भैया, right angle nine B, B angle पे बन रहा है 90 डिग्री। ठीक है, and angle A equals to 45, A C equals to this, find B C and A B. अब हमें बी सी और ए बी वाली साइड निकालनी है, ये देखो, है ना। अब बिल्कुल वैसा ही कर दो जैसे क्वेश्चन नंबर 28 किया था, सेम वही कर दो। देखो उसमें भी ये साइड गिवन थी, ये साइड ये निकालनी, ये साइड निकालनी है, मगर यहाँ पर हमारे पास जो एंगल ए दिया गया वो अलग दे दिया गया है। देखो ऊपर थर्टी थर्टी था, यहाँ पर 45 है, मगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी करने में। देखो कैसे करना है, बहुत ईजी है। यहाँ पर हमने लिया है क्वेश्चन नंबर 30 को। अब ध्यान से समझो इसे, पहले तो इसका क्वेश्चन हम नोट कर देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 30 में हमें जो गिवन है वो है angle A. Angle A given है 45 डिग्री का, ठीक है, और हमें गिवन है ए सी। ए सी जो गिवन है वो है root three two, sorry three root two given है। ठीक है, फाइंड हमें क्या करना है, फाइंड हमें करना है, पहला है ओके बी सी और सेकंड हमारे पास है जो कि है ए बी, ये दो हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो चलो इसका फिगर भी देख लो, ये हो गया हमारे पास फिगर। अब इसकी नेमिंग करेंगे तो ये ए बी सी और ये वाली साइड है हमारे पास थ्री रूट टू। ठीक है, हमको ये वाली साइड और ये वाली साइड निकालनी है। हमें ये एंगल पता है जो कि है 45, तो इस एंगल के सामने वाली जो साइड है वो हमारी क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर हो जाएगी, और इसकी बगल वाली साइड कौन सी हो जाएगी, बेस हो जाएगी, और ये साइड होगी हमारी हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर बेस और हमारी हो गई हाइपोटेनस। इतनी बात क्लियर हो गई। ठीक है, अब हमें क्या करना है इसको समझो। हमें इनमें से कोई भी एक साइड चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, एक ऐसा फॉर्मूला लेंगे जिसमें हमें ये, ये आता हो या फिर ये हो या फिर ये हो, मतलब इन दोनों में से कोई एक हो। जैसे कि यहाँ पर हमने लिख दिया साइन थीटा। साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, perpendicular upon height, sorry hypotenuse होता है। ठीक है, मगर यहाँ पर थीटा नहीं बोलेंगे हम लोग, यहाँ बोलेंगे 45 डिग्री, क्योंकि यहाँ पर हमें एंगल गिवन है। तो हमने यहाँ पे लिखा साइन 45, sine 45 equals to P upon H, ठीक है। देखो एक साइड हमने जो भी गिवन है वो ले ली है और एक हमने ले ली है परपेंडिकुलर ये वाली जो कि हमें फाइंड करनी है। क्लियर। देखो ऐसा हमने फॉर्मूला यहाँ पे चूज किया हुआ है। तो साइन 45 है ना, अब बताओ साइन 45 की वैल्यू क्या होती है, ये होती है one by root two, one by root two होती है। अब यहाँ पर लिखा है परपेंडिकुलर और परपेंडिकुलर यही होगा और हाइपोटेनस हमारे पास हो जाएगा थ्री, ये होगा रूट टू। अब देखो ये डिवाइड में यहाँ चला जाएगा वन के साथ मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री, ये होगा रूट टू और यहाँ पर हो गया हमारे पास पी, डिवाइड में भी हो गया रूट टू। अब देखो ये हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर जो पी है, पी हमारे पास कौन सी साइड है, ये है बी सी, कौन सी साइड है, बी सी। तो यहाँ पर हमें मिल गया, देखो पी की जगह पे हम बी सी लिखने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हमने three equals to B C. अब देखो बी सी हमें क्या मिल गया है, थ्री सेंटीमीटर मिल गया है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख दिया हमने थ्री, क्लियर इतनी बात, यहाँ पर कर दिया हमने सेंटीमीटर, ठीक है, ये भी हमारा सेंटीमीटर में है, समझ गए इतनी बात, है ना, बहुत सिंपल है। अब हमें एक साइड मिल गई, अब हमें क्या चाहिए, दूसरी साइड चाहिए। तो दूसरी साइड के लिए भैया यहाँ पर वो फॉर्मूला लगा दो जिसमें हाइपोटेनस और हमारे पास बेस होता हो, है ना। तो वो फॉर्मूला हमारे पास होता है सेक, या फिर यूज़ कर सकते हो पाइथागोरस थ्योरम। तो यहाँ पर हमने किया भैया सेक थर्टी, सेक थर्टी जो हो जाएगा वो हो जाएगा, सेक का फॉर्मूला होता है H upon hypotenuse upon base होता है। सेक थर्टी नहीं करेंगे, यहाँ पर करेंगे भैया फोर्टी फाइव, क्योंकि फोर्टी फाइव चल रहा है ना, हमने अभी फिर से पुराना वाला लगा दिया। चलो यहाँ पर हो जाएगा सेक फोर्टी फाइव, सेक फोर्टी फाइव हो जाएगा हाइपोटेनस अपॉन हमारा बेस, क्लियर। अब बताओ यहाँ पर सेक 45 डिग्री का जो फॉर्मूला होता है, मतलब जो इसकी वैल्यू होती है वो क्या होती है, इसकी जो वैल्यू होगी root three, sorry root two होती है, रूट थ्री नहीं होती, रूट टू होती है। तो यहाँ पर लिखेंगे रूट टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हाइपोटेनस अपॉन क्या है हमारे पास, बेस है। हाइपोटेनस हमारे पास क्या है यहाँ पर थ्री रूट टू है, और बेस हमारे पास क्या है, देखो बेस को हम लोग बोलेंगे A B, A B side हम सीधे लिख देते हैं, तो यहाँ पर कर दिया हमने ए बी, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसको यहाँ भेजते हैं और इसको यहाँ कर देते हैं, तो ये हो जाएगा ए बी और इक्वल्स टू हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा रूट टू और डिवाइड में हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा root two, root two root two फिर से कैंसिल, हमारे पास क्या आ गया, थ्री आ गया। तो ए बी साइड भी हमें थ्री मिल गई और बी सी साइड भी हमें थ्री मिल गई, तो ये हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर, ठीक है। बहुत सिंपल है। तो थर्टी का हमारा ये सोल्यूशन हो गया और हमने आपको बताया भी किस तरह से करना है। अब यहाँ पर इसका जो लास्ट क्वेश्चन बचा है थर्टी वन, इस क्वेश्चन को आप खुद से ट्राई करना, ठीक है। अगर नहीं आता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो या फिर Instagram में मैसेज कर देना कि नहीं आ रहा है, तो इसका सोल्यूशन हम आपको प्रोवाइड कर देंगे।
साथ में आपको क्या करना है कि इस वीडियो को लाइक करना है अगर आपको अच्छी लग रही हो, और दोस्तों तक शेयर करना है ताकि आप सभी के दोस्तों की भी हेल्प हो जाए फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है। अगर आपको कोई भी चीज़ नहीं समझ में आती तो ज़रूर कमेंट करो, हम उसको तुरंत ही सॉल्व करके बताएंगे। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे इसके आगे की एक्सरसाइज जो कि है 12 वाली, ठीक है, trigonometry ratio of complementary angle वाली एक्सरसाइज। इसमें भी टोटल हमारे पास 30-35 क्वेश्चन है, उसको भी हम लोग जल्दी से सॉल्व करेंगे। फिर उसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे क्या, हम लोग सॉल्व करेंगे लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन, ठीक है। इसमें टोटल 20 ही क्वेश्चन, सॉरी 21 क्वेश्चन है, क्लियर है। तो चलो यहाँ पर हो गया हमारे पास आज वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्लियर।